हेलो दोस्तों, मैं शुभम, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल डीप सॉल्यूशन में। दोस्तों, आपको बता दें कि आज आप इस वीडियो में जानेंगे कि GDP क्या होती है, वो भी आसान भाषा में। आपको बता दें कि GDP एक ऐसा शब्द है जो हमें लगभग सुनने को मिलता रहता है कि GDP गिर गई है, हमारे देश की GDP बढ़ गई है। तो आखिर ये होता क्या है, आज आप इस वीडियो में GDP के बारे में पूरी तरह से समझ जाएंगे, वो भी आसान भाषा में। इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपकी GDP की समस्या ख़त्म हो जाएगी कि GDP क्या होती है, कैसे वर्क करती है, कैसे नापी जाती है, आखिर ये होता क्या है। सबसे पहले आपको बता दें कि GDP का मतलब क्या होता है। तो GDP का मतलब होता है Gross Domestic Product या प्रोडक्शन, मतलब सकल घरेलू उत्पाद। अगर हम इसको सरल भाषा में समझें तो ग्रॉस का मतलब होता है टोटल और डोमेस्टिक का मतलब होता है कि हमारी सीमा के अंदर, हमारे देश के अंदर। उत्पादन का मतलब होता है उत्पादन। देखिए, उत्पादन दो तरह से होता है, वस्तु और सेवाओं का उत्पादन। वस्तु का मतलब जब कोई भी चीज़ बनाई जाती है तो उसको हम कहते हैं वस्तु का उत्पादन हुआ है। वहीं अगर कोई चीज़ सेवा के रूप में दी जाती है तो वहाँ भी उत्पादन ही हो रहा होता है, लेकिन वहाँ पे किसी वस्तु का उत्पादन नहीं होता है, वहाँ पे सेवा का उत्पादन होता है। जैसे हम अगर बात करें टीचर, डॉक्टर, बैंक, नर्स, ये सब अपनी सेवा देते हैं। वहीं अगर हम बात करें किसी वस्तु की, तो वस्तु में हर तरह के सामान आ जाते हैं जो बनाए जाते हैं और बनाने के बाद वो बेचे जाते हैं। तो इन सब की एक कीमत होती है, किसी भी वस्तु की कीमत और किसी भी सेवा की कीमत, इन सबको जब जोड़ लिया जाता है तो पता लगता है कि हमने इतने रुपए कमाए हैं या इतने रुपए का सामान बेचा है या इतना, इतनी सेवाएं और इतने उत्पादन बेचे हैं। उसके बाद वो टोटल मूल्य देखा जाता है उसका कि कितना हुआ। GDP को नापते समय चार चीज़ों पर ज़्यादा ध्यान दिया जाता है। पहली चीज़ होती है कि राजनीतिक सीमा, मतलब जिस चीज़ का भी मूल्यांकन हम करेंगे वो हमारी राजनीतिक सीमा के अंदर होना चाहिए। मतलब जैसे हमारा भारत है तो इस भारत के अंदर जिस भी चीज़ का उत्पादन हो रहा है वही चीज़ GDP के अंतर्गत ली जाएगी। दूसरे नंबर पे आता है वस्तु एवं सेवाएं। इसमें सारी वस्तुएं जो भारत में बनाई जाती हैं, चाहे वो कुछ भी हो, उसके अलावा सेवाएं जो भारत में दी जाती हैं चाहे वो कुछ भी हों, डॉक्टर, टीचर्स, नर्स, ये सारी अपनी सेवाएं देते हैं। इसके बाद देखा जाता है अंतिम मूल्य। अंतिम मूल्य का मतलब हुआ जैसे जब कोई चीज़ बनती है तो वो कई फेज़ में बनती है, कई चरणों में बनती है, अंत में वो बन के तैयार होती है, तब वो कस्टमर तक पहुंचने के लिए उसका जो मूल्य होता है वही अंतिम मूल्य कहलाता है। भारत में जो GDP की गणना की जाती है वो हर तिमाही में की जाती है, मतलब तीन महीनों में भारत में GDP की गणना की जाती है। हर तीन महीने बाद GDP निकाली जाती है और देखा जाता है कि इस तिमाही में हमारे देश ने कितनी तरक्की की है, कितना आगे गया और कितना पीछे गया। GDP जो है वो किसी भी देश की आर्थिक स्थिति मापने का सबसे अच्छा साधन और सबसे अच्छा तरीका है। अगर हमारे देश की GDP बढ़ती है तो इसका मतलब होता है कि हमारे देश ने पिछली तिमाही के मुकाबले इस बार थोड़ा ज़्यादा उत्पादन किया है। वही अगर हमारी GDP गिरती है तो इसका मतलब ये होता है कि हमारे देश ने पिछले तीन माह के मुकाबले कम उत्पादन किया है। अगर हम इसको आसान भाषा में समझने की कोशिश करें तो जो देश की जीडीपी होती है उसको हम घर की इकोनॉमिक कंडीशन से बिल्कुल समझ सकते हैं। जैसे उदाहरण के लिए मान लिया किसी घर में पाँच सदस्य हैं जो कमाते हैं, जिसमें दो बहनें हैं और तीन भाई हैं। दो बहनें हैं, वो एक डॉक्टर है और एक टीचर है। वही तीन भाई हैं जो किसी तरह का सामान बनाते हैं और बेचते हैं। तो कुल मिला के पाँच लोग हैं उस घर में जो कमाते हैं। मान लिया ये पहली तिमाही मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च में ये पांचों भाई बहन मिल कर के तीन महीने में पाँच हज़ार रुपये का उत्पादन करते हैं। उत्पादन का मतलब तीन भाइयों ने कोई सामान बनाया और बेचा तीन हज़ार रुपये का। वही दो बहनों जो डॉक्टर हैं और टीचर हैं, उन्होंने अपनी सेवाएँ दी दो हज़ार रुपये में। तो कुल मिलाकर पांचों भाइयों बहनों ने जनवरी, फरवरी और मार्च में पाँच हज़ार रुपये का उत्पादन किया। वही अगर हम अगली तिमाही की बात करें जिसमें अप्रैल, मई और जून में उन लोगों ने काम किया और बहुत अच्छे से काम किया। इस बार का जो उत्पादन हुआ, तीन भाइयों ने साढ़े तीन हज़ार रुपये का सामान बेचा, दोनों बहनों ने दो हज़ार रुपये की सेवाएं दी। इस तरह से इस तिमाही में अप्रैल, मई, जून में उन पांचों भाइयों बहनों ने मतलब उस परिवार ने मिल करके साढ़े पाँच हज़ार रुपये का उत्पादन किया, सामान बना करके और सेवाओं को दे करके। इस तरह से उन्होंने दूसरी तिमाही में पहली तिमाही की अपेक्षा पाँच सौ रुपये ज़्यादा का उत्पादन किया। तो इस तरह से पाँच हज़ार का जो पाँच सौ है वो दस परसेंट हो जाएगा। तो इस बार की जो उस घर की जीडीपी रही वो दस परसेंट रही, क्योंकि उन्होंने पिछली तिमाही में पाँच हज़ार रुपये कमाए थे और इस बार पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये कमाए हैं। तो इस घर में हुआ ये कि पहली तिमाही में पाँच हज़ार रुपये का उत्पादन हुआ था और अगली तिमाही में पाँच हज़ार पाँच सौ का उत्पादन हुआ। तो ये जो दूसरी तिमाही थी इसमें इस घर की जो जीडीपी थी वो पाँच सौ रुपये बढ़ गई, मतलब दस परसेंट बढ़ गई। इसको हम बिल्कुल एक देश की तरह समझ सकते हैं। जैसे हमारे देश में इस समय की जो इकोनॉमी है वो ढाई ट्रिलियन डॉलर की है, जिसको मोदी अगले कुछ सालों में पाँच ट्रिलियन डॉलर ले जाने की कोशिश में है। मतलब वो कोशिश करेंगे कि अलग-अलग तरीके से लोगों को सुविधा मिले और लोग ज़्यादा उत्पादन कर पाएँ, ज़्यादा सामान बना पाएँ और ज़्यादा उत्पादन हो पाए। अब वही अगर हम इस घर की बात करें तो अगर इस घर ने अगली तिमाही में ज़्यादा अच्छे से काम नहीं किया, कम प्रोडक्शन किया, ज़्यादा मेहनत नहीं की, तो इनकी जीडीपी गिर जाएगी। जैसे घर की जीडीपी काम करती है, घर में लोग कमाते हैं, सारे लोग मिलके कमाते हैं, अगर वो अच्छा नहीं कमा पाते हैं तो कमाई कम हो जाती है। उसी तरह से हमारे देश की जीडीपी काम करती है, सारे लोग मिलकर के कमाते हैं और सरकार उसको जोड़ती है कि लोगों ने इस बार, पूरे देश ने इस बार कितना कमाया और कितने का सामान बनाया। वही अगर हम जीडीपी के गिरने के कारणों की बात करें तो जीडीपी के गिरने का कारण बहुत होते हैं। इस समय का जो सबसे बड़ा कारण है वो है कोरोना। कोरोना के चक्कर में भारत में हर तरह की फैक्ट्री बंद हो चुकी है, हर तरह के स्कूल कॉलेजेस बंद किए गए, जिसके कारण किसी भी तरह का उत्पादन नहीं हो पाया। और जब किसी भी तरह का उत्पादन ही नहीं हुआ है तो कमाई कैसी होगी, जिस कारण से जीडीपी जो भारत की है वो बहुत ज़्यादा गिर गई, क्योंकि किसी भी तरह का उत्पादन नहीं हो रहा है और लोगों के पास जो रुपए है लोग खर्च नहीं करना चाह रहे, क्योंकि अगर वो खर्च कर देंगे तो उनको डर है कि हो सकता आने वाले समय में कैसी स्थिति पैदा हो जाए, कब लॉकडाउन कहाँ पे लग जाए तो हम कैसे कमाएंगे, जिस कारण किसी भी तरह से कोई भी रुपए खर्च नहीं कर रहा है और कोई भी सामान बिक नहीं रहा है। इसीलिए कंपनियां जो खुल भी गई हैं वो नए सामानों को नहीं बना रही हैं, क्योंकि उनको डर है कि कब लॉकडाउन लग जाएगा और कब हमारा सामान फंस जाएगा, कोई खरीदेगा नहीं। इसीलिए भारत की जो जीडीपी है इस समय गिर चुकी है। भारत ही क्या, विश्व के लगभग देशों की जीडीपी गिर चुकी है, क्योंकि कोरोना के चक्कर में किसी भी तरह का उत्पादन कहीं भी नहीं हो रहा है। आप जानते हैं कि जीडीपी बढ़ती है तो उससे क्या फ़ायदे होते हैं। तो आपको बता दें, जीडीपी जब बढ़ती है तो उत्पादन बढ़ता है। इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि जब उत्पादन बढ़ता है तो हमारी जीडीपी बढ़ती है। उत्पादन बढ़ने से रोजगार बढ़ता है, लोगों को नौकरियां ज़्यादा मिलती हैं, सरकार के पास टैक्स ज़्यादा आता है क्योंकि सामान ज़्यादा बन रहा होता है, लोग सेवाएं ज़्यादा दे रहे होते हैं, जिस कारण से सरकार के पास टैक्स ज़्यादा आता है, देश हमारा खुशहाली की तरफ बढ़ता है। अगर हम बात करें चाइना की, चाइना की जीडीपी सही रही है दूसरे देशों के मुकाबले, क्योंकि वो दूसरे देशों को अपना सामान बेचता है, जिस कारण से उसके यहाँ बहुत ज़्यादा सामान बनता है, बहुत ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलता है और बहुत ज़्यादा वहाँ संपन्न होता जा रहा है चाइना। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि वो दूसरे देशों को एक्सपोर्ट करता है, सामान बनाता है और दूसरों देशों में अपना सामान बेच करके वहाँ से अपने देश में रुपया लाता है, जिस कारण चाइना तरक्की कर रहा है। इसीलिए कहा जाता है कि हमें अपने देश का सामान यूज करना चाहिए, उपयोग करना चाहिए, ताकि वो सामान जब बिकेगा तो वो रुपया भारत में आएगा, भारत की सरकार के पास जाएगा, भारत के लोगों के पास जाएगा और फाइनली हमारा भारत तरक्की करेगा। वहीं अगर हम बात करें कि जीडीपी के गिरने से क्या नुकसान होते हैं, तो जीडीपी के गिरने से सबसे पहले नुकसान होता है रोजगारों को, क्योंकि जब किसी भी तरह का उत्पादन नहीं होगा, उत्पादन कम हो जाएगा तो रोजगार में भी कमी आएगी, लोगों की छटनी की जाएगी, लोगों को निकाला जाएगा और नए रोजगार नहीं मिलेंगे लोगों को, जिससे गरीबी लोगों में आती है और देश गरीबी की तरफ बढ़ने लगता है। इसीलिए अगर हम देश की बात करें तो हमें अपने देश का सामान खरीदना चाहिए, ताकि हमारे यहाँ का सामान बिकेगा तो ज़्यादा बनेगा, तो हमारे ही यहाँ के ज़्यादा लोगों को रोज़गार मिलेगा और देश हमारा खुशहाल होता चला जाएगा। तो इस तरह अगर हम जीडीपी की बात करें तो जीडीपी किसी भी देश की सीमाओं के अंदर एक साल में हुए वस्तु एवं सेवाओं के जो भी मूल्य होता है, बाजार मूल्य, उसके आधार पे मापा जाता है कि उन्होंने कितना उत्पादन किया। इसी मूल्य को या इसी संख्या को हम जीडीपी कहते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और जीडीपी भी समझ में आ गई होगी। धन्यवाद।